बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to Hira's kitchen and vlog. अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही मज़ेदार TIDITIONAL MUTTON की recipe. जी, आज मैं बनाने जा रही हूँ TIDITIONAL Aloo Gosht, जिसके लिए हमारे पास वन के जी मटन और साथ है मेरे पास कुछ प्याज रफली काट कर, क्योंकि हमने प्रेशर में लगाना है तो प्रेशर में खुद ही सॉफ्ट हो जाएंगे। इसके साथ हमने लिया है लहसुन और अदरक का पेस्ट, हरी मिर्ची और टमाटर। और चलें जी, पहले सुट देते हैं हम प्रेशर में गोश्त मटन, और अब इसमें डालेंगे पानी, पानी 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 डाल देंगे। और अब इसमें सुट दो भी प्याज सुट दो, सारे साबुत ही चाहे डाल दो, चाहे इस तरह रफली काट के डाल दो, प्रेशर में सब कुछ गल जाएगा। चलो जी, अब इसमें टमाटर, हरी मिर्ची और लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देते हैं। और इसके अंदर डालेंगे खड़े मसाले, जिसमें है जी खड़े मसाले, ये खड़े तो नहीं है लेकिन होते खड़े मसाले हैं। अच्छा जी, इसमें डाल देंगे ज़ीरा, लौंग, दालचीनी और बड़ी इलायची, जो कि गोश्त को बहुत ही मज़ेदार सा जायका देंगे। और साथ डालते हैं खुशक धनिया पाउडर, हस्ब ज़रूरत नमक, और इसको लगा देंगे हम प्रेशर दस मिनट के लिए। और दस मिनट के बाद हम यखनी छान कर निकाल देंगे। और ये मटन वगैरह सारा हम अब भुनाई करेंगे इसकी देसी घी डाल के। इसमें जो स्पाइसेस रह गए थे वो डालेंगे, लाल मिर्च डालेंगे और हल्दी डालेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च तब भी डाल सकते हैं। और अब इसकी करेंगे हम, अब इसमें आलू इस साइज़ में काट के हमने इसकी भुनाई करनी है बहुत ही अच्छे तरीके से। जितनी अच्छी भुनाई की होगी उतना ही अच्छा आपका जो है डिश का जायका निकलेगा। अच्छा जी, भुनाई हमने तो बहुत अच्छे तरीके से करनी है दस से पंद्रह मिनट के लिए, तो इससे बहुत ही अच्छी सी जो है हमारी डिश recipe बनेगी। चलें जी, अब इसमें हमने डाल देनी है यखनी जो हमने रखी थी। चलें जी, जितने आपने shorba बनाना है तो उतना आप डाल सकते हैं पानी या यखनी। और अब इसको हम मज़ीद दस मिनट के प्रेशर निकालने के बाद ये देखें कितना मज़ेदार सा हमारा Aloo Gosht जो है वो तैयार हो चुका है। दस से पंद्रह मिनट हमने पहले लगाए थे और दस पंद्रह दस मिनट हमने भुनाई करने के बाद यखनी डालकर फिर हमने लगाए, तो तकरीबन ये हो जाते हैं पच्चीस मिनट। तो बहुत ही अच्छे से ये हमारा Aloo Gosht जो है बन चुका है और सॉफ्ट भी हो चुका है। और बहुत ही आप देख सकते हैं, बहुत ही ये देखें बहुत ही गहरा सा है और बहुत ही मज़ेदार सा हमारा बन चुका है। चलें जी, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।